प्रतिबंदित किया गया है जिसकी वज़े से यहां आने वाले परियटक और स्थानिक नागरिकों को अपने गंतवे स्थान तक पहुँचने के लिए किसी हाथ रिक्षा का सहारा लेना पड़ता है इसी अमानविय प्रत्था को रोकने के लिए श्रमिक संगटना द्वारा पिछले 10 सालों से रिक्षा शुरू करने के लिए लड़ाई चल रही थी सरोच नायले में इसके लिए अपिल भी की गई थी आखिर में सरोच नायले द्वारा माथेरान में इ रिक्षा शुरू करने के लिए इन इ रिक्षा का परिक्षन कर महिंद्र कंपनी की रिक्षा के लिए माननेता दी गई है महींद्रा कमपनी की सात रिक्षा प्रायोगिक स्तर पर माथेरान में शुरू की गई है जिसके लिए परिवहन विभाग वाहन विभाग के निरिक्षन में सात मर्च तक प्रायोगिक स्तर पर ये सात रिक्षा चलाई जाएंगी जिसके बाद नयाले द्वारा मान्यता मिलने पर इन रिक्षा को मातिरान में हमेशा के लिए चला जाएगा